जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको समझाया था कि जो फैमिली पेंशनर्स हैं और गैलेंट्री अवार्ड पेंशनर्स हैं उनको कुछ एरियर मिला है, आज मिला है या पहले मिला है, एक दो दिन पहले। लेकिन उसके बेस पे काफ़ी पेंशनर्स कहने लगे कि सर आप तो झूठ बोल रहे हो, गलत बोल रहे हो, हमारे खाते में तो कुछ भी नहीं आया है। दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको समझाना चाहूँगा, जो हम आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं वो बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन देते हैं। हमारे पास क्रेडिट मैसेज भी होते हैं जो पेंशनर्स हमें भेजते हैं कि सर हमारे खाते में आज ये एरियर आया है। दोस्तों, स्पर्श या बैंक हर एक पेंशनर्स को एक ही टाइम पे क्रेडिट नहीं करता, चाहे बढ़ी हुई pension या एरियर। यानी 10 लाख पेंशनर्स को कुछ टाइम में दे देगा एरियर, बाकी 10 लाख पेंशनर्स को कुछ टाइम बाद देगा, ऐसे चलता है। ये नहीं है एक ही दिन में हर एक पेंशनर्स को एरियर या फिर बढ़ा हुआ अमाउंट मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। रैंडमली आपके खाते में पैसा आता है। मान लीजिए अगर 28 लाख पेंशनर्स हैं तो 5 लाख पेंशनर्स को आज के दिन मिल गया, बाकी 5 लाख पेंशनर्स को कुछ टाइम बाद मिल जाएगा, बाकी 5 लाख पेंशनर्स को कुछ टाइम बाद मिलेगा। ऐसा नहीं है 28 लाख पेंशनर्स को एक ही दिन में सब कुछ मिल जाएगा। तो दोस्तों, आप ये मत सोचिए कि हम कोई गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं, हम अपने चैनल के माध्यम से बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन आपको देते हैं। एक और चीज़ दोस्तों मैंने आपको समझाई थी वीडियो में कि स्पर्श ने अपनी सर्विस रिज्यूम कर दी है, यानी अब आप एडिट कर सकते हैं, करेक्शन कर सकते हैं स्पर्श पे लॉगिन करने के बाद। तो दोस्तों, काफ़ी पेंशनर्स बोलने लगे कि सर आप तो गलत बता रहे हो, कुछ भी ओपन नहीं हो रहा, अभी एरर ही आ रहा है, अभी खुला नहीं है। दोस्तों, मैंने भी कई पेंशनर्स का डेटा चेक किया स्पर्श पे लॉगिन करने के बाद, उनका डाटा बिल्कुल सही खुल रहा है, सारी चीज़ ओपन हो रही है। अपडेट प्रोफाइल में भी जा रहे हैं तब भी वो चीज़ ओपन हो रही है, ग्रीवांस रेस कर सकते हैं, सारी चीज़ अब सही ढंग से ओपन हो रही है। पहला एक क्वेश्चन आता था रेड कलर का, उस पर अलर्ट लिखा रहता था कि आप 2016 से पहले के पेंशनर्स हैं, अभी जो आपकी सर्विस है वो टेम्परेरीली बंद कर रखी है, लेकिन अब कोई वो मैसेज नहीं आ रहा है। तो अगर आपको भी अभी नहीं दिख रहा है वो कुछ, तो कुछ टाइम बाद ट्राई करिएगा। मैंने तो सब कुछ चेक किया, आज सब कुछ ओपन हो रहा है। तो दोस्तों, अगर आपको गलत लग रहा है मेरी इन्फॉर्मेशन, तो दोस्तों फिर ये आपकी गलती है। अब दोस्तों मैं आपको कुछ और चीज़ें समझाना चाहूँगा। दोस्तों, एक ये मैसेज है, पहले का मैसेज है, यहाँ पे मुकुल जी ने ये पहले किया था message, enhance pension on completion of 79 years of age to veterans. यानी कुछ केस फाइल किया गया था जिसके बेस पर पेंशनर्स को उनका हक मिल गया, यानी जो pension उन्हें 80 इयर्स बाद मिल रही थी, एडिशनल pension 20%, वो 79 खत्म होने के बाद मिलेगी, यानी जब 80 स्टार्ट हो जाएगा। तो इसके बेस पे इन्होंने ये लिखा है कि जितने भी पेंशनर्स हो गए या फिर फैमिली पेंशनर्स हो गए जिनकी एज 80 स्टार्ट हो जाती है जिस मंथ, उस मंथ से एडिशनल pension मिलेगी 20%, ना कि 80 कंप्लीट होने पर।
तो दोस्तों मेरी समझ में ये नहीं आ रहा कि जो भी डिपार्टमेंट है, चाहे वो स्पर्श हो, पीसीडी हो या फिर सेंट्रल का कोई दूसरा डिपार्टमेंट हो, चाहे स्टेट का कोई दूसरा डिपार्टमेंट हो, वो जो आपको एडिशनल pension दे रहा है वो 80 कंप्लीट पे क्यों दे रहा है। रूल के अकॉर्डिंग, जैसा मैं आपको समझाता भी आया हूं पहले, कि attaining the age of 80 years, यानी 80 प्राप्त करेंगे जिस महीने, उस महीने की pension आपको एडिशनल मिलना स्टार्ट हो जाएगी जब से, ना कि 80 कंप्लीट पे। इसके बेस पे हजारों केस एएफटी में, सुप्रीम कोर्ट में पड़े हैं और इसी पे सुनवाई चल रही है और इसके बेस पर पेंशनर्स के फेवर में भी ये बात चली जाती है। जो कोर्ट है वो भी बता देते हैं कि आप पेंशनर्स को 80 स्टार्ट पर ही एडिशनल pension दीजिए, ना कि 80 खत्म होने पर। जैसा कि आप पीछे दोस्तों ये मैसेज भी देख रहे हैं, इसमें भी एक एएफटी में ये केस हुआ था जिसमें ये केस जीत गए थे। All veteran are now eligible for enhance pension on completion of 79 years of age, यानी जैसी 79 खत्म होगी 80 स्टार्ट होगा, तब से एडिशनल pension स्टार्ट होगा। तो दोस्तों मेरी समझ नहीं आ रहा डिपार्टमेंट दे क्यों नहीं रहा है। हमारा डिपार्टमेंट भी दे रहा है 80 स्टार्टिंग पर, ना कि 80 खत्म होने पर। दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दूंगा, कई ऐसे पेंशनर्स हैं जिनका कम्यूटेशन माइनस हो रहा है, उनके अभी 15 साल नहीं हुए हैं। मैं कई चीजें नोटिस कर रहा हूं कि उनका कम्यूटेशन जो होना चाहिए था वो नहीं है, यानी 15 साल तक जो आपका कम्यूटेट वैल्यू जो बनाई है, जो कटेगा, वो चेंज हो रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए। जिस टाइम आप डिस्चार्ज हुए, जिस टाइम आप रिटायरमेंट हुए, उस टाइम जो आपकी बेसिक पे थी उसी के हिसाब से आपका कम्यूटेड वैल्यू बनाते हैं कि इतना अमाउंट आपका 15 साल तक कटेगा। अगर वो बीच में चेंज हो रहा है, इसका मतलब है कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। अगर 15 साल भी कंप्लीट हो गए हैं और तभी भी वो अमाउंट काटा जा रहा है आपकी pension से, तभी भी गलत है। अगर ऐसा हो रहा है तो pension स्ट्रेंथनिंग अथॉरिटी जहां से आप pension ले रहे हैं उनसे कॉन्टैक्ट करिए। मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं। मान लीजिए किसी का डेट ऑफ डिस्चार्ज या फिर डेट ऑफ रिटायरमेंट है 31/12/2007, तो pension कब से मिलेगी? pension मिलेगी 1/1/2008 से, यानी जिस महीने आप रिटायर हुए उस महीने तो आपने सैलरी ली है, यानी 31/12/2007, यानी इस महीने तो आपने सैलरी ली। pension आपको कब से मिलेगी? pension मिलेगी आपको 1/1/2008 से, यानी अगले महीने से। अब सैलरी तो आपने ले ली इस महीने की, अब pension आप लेंगे अगले महीने से। अब आपकी बेसिक पे मान लीजिए 37,000 है, तो कम्यूटेड वैल्यू कैसे बनाएंगे? पहले pension निकाल लेते हैं। 37,000 का अगर आप आधा करेंगे, मैं 7cpc की बात कर रहा हूं, ये मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, मैं 7cpc की बेसिक पे की बात कर रहा हूं। 37,000 किसी की अगर बेसिक पे है तो pension अगर होगी तो वो होगी 18,500, इसकी आधी। अब 15 साल के लिए कम्यूटेड वैल्यू अमाउंट कैसे बनाएंगे? इसका हम कर देंगे 50%, क्योंकि पेंशनर्स ने कम्यूटेशन ऑप्ट किया 50%, तो 15 साल के लिए इनकी pension में से जो अमाउंट माइनस होगा 15 साल तक वो होगा 9,250। तो दोस्तों मैं क्या चेक कर रहा हूं, जो कम्यूटेड जो ये अमाउंट बना है 15 साल के लिए ये चेंज हो रहा है।
यानी दो साल बाद, तीन साल बाद, पांच साल बाद चेंज हो रहा है। दोस्तों अगर ऐसा हो रहा है तो ये गलत हो रहा है, आप इसे तुरंत सुधार कीजिए। अगर इससे ज्यादा का अमाउंट बना दिया तो आपको नुकसान है। मान लीजिए अगर ये 9,250 है, अगर 12,000 बना रहे हैं तो दोस्तों आपकी pension में से 12,000 रुपये माइनस होंगे, इसका मतलब ये है। तो ये जो कम्यूटेड वैल्यू अमाउंट है, कम्यूटेड वैल्यू, इससे आप सही से चेक करिए। और इनके जो 15 साल कंप्लीट होंगे वो होंगे 2023 में, यानी 2023 में इनका कम्यूटेशन रिस्टोर हो जाएगा। काफी पेंशनर्स मुझे बोल रहे थे कि सर हमारा कम्यूटेशन रिस्टोर हो रहा है, मान लेते हैं 2023 में, तो क्या जो कटा हुआ अमाउंट है क्या वो pension में जुड़ेगा, बेसिक pension में जुड़ेगा, क्या उस पर डीए मिलेगा? ऐसा कुछ नहीं है। आपने जो भी कम्यूटेशन परसेंटेज जो चुना 50%, इसका पैसा आपको मिल जाता है पहले। कई डिपार्टमेंट क्या करते हैं, कम्यूटेशन का जो पैसा है वो आपको 15 साल बाद खत्म होने के बाद देते हैं। ये रूल बिल्कुल गलत है। कम्यूटेशन का पैसा आपको रिटायरमेंट के तुरंत बाद मिल जाना चाहिए, जब से आपकी pension बनाना स्टार्ट हो गई है। मान लीजिए ये 2007 में रिटायर हुए, तो कम्यूटेशन का जो उन्हें पैसा मिलना चाहिए वो मिलना चाहिए 2008 में, जब से इनकी pension स्टार्ट हो गई है। ये नहीं कि आपको 10 साल बाद 15 साल बाद देंगे। पीरियड तो एक एक दो हज़ार आठ से स्टार्ट होगा, काउंट होगा 15 साल के लिए, तो 2023 में 2023 में इनको 15 साल कंप्लीट हो जाएंगे। बाकी ये जो अमाउंट कट रहा था ये कटना बंद हो जाएगा। अगर 15 साल बाद आपका अमाउंट कट रहा है तो आप अपने बैंक से कांटेक्ट करिए, स्पर्श से कांटेक्ट करिए कि हमें 15 साल हो गए हैं तभी भी हमारा कम्यूटेड अमाउंट कट रहा है हमारी pension से। और फैमिली pension से कोई कम्यूटेशन का अमाउंट नहीं कटता है। मान लेते हैं ये पेंशनर 2007 में रिटायर हुए, उसके बाद 2012 में इनकी डेथ हो गई, तो ये जो पैसा है ये फैमिली pension जब स्टार्ट होगी तो फैमिली pension में से नहीं कटेगा। अगर फैमिली पेंशनर में से भी ये अमाउंट काटा जा रहा है तो ये गलत है। ये जो पोर्शन है जब तक पेंशनर जिंदा है तब तक ही 15 साल तक उसकी pension में से ये अमाउंट कटेगा। जहां पेंशनर की डेथ हो गई 15 साल से पहले और फैमिली pension स्टार्ट हो गई तो फैमिली pension में से ये अमाउंट नहीं कटेगा। ये बात आप समझ लीजिए। तो दोस्तों ये मैंने आपको कुछ जानकारियां दी हैं इससे रिलेटेड। अगर आपको और कुछ पूछना हो तो नीचे आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.